बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा टॉपिक है गोल्स ऑफ Psychology के Psychology के क्या मकासद हैं। Psychology में जब हम कोई रिसर्च करते हैं तो उसमें देखा जाता है कि इसके क्या मकासद हैं। बेसिकली हम जब भी कोई काम करते हैं तो पहले हम हमारा कोई ना कोई उस काम को करने का मकसद होता है कि हम किस मकसद के लिए कोई काम कर रहे हैं। इसी तरह से Psychology के भी कुछ गोल्स होते हैं जिसमें चार गोल्स शामिल हैं। Number one, describe, explain, predict and control. अब इसमें क्या होता है कि इसमें एक जो हम गोल रखे जाते हैं, ये Psychology जो है वो इम्प्रूव करती है क्वालिटी ऑफ ह्यूमन लाइफ को, ठीक है, जो कि इन गोल्स की बदौलत होती है। जब हम इन गोल्स पे काम करते हैं तो हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफ जो है वो इम्प्रूव हो जाती है। आगे है जी Psychology wants to explain, कि वो एक्सप्लेन करना चाहती है और अंडरस्टैंड करना चाहती है कि अगर कोई इंडिविजुअल जो है कोई ऐसा स्पेसिफाइड किस्म का उसका बिहेवियर है जो हम ऑब्ज़र्व कर रहे हैं जो नॉर्मल नहीं है या नेगेटिव बिहेवियर है, तो हम उसको ऑब्ज़र्व कर रहे हैं। हमें ये जानना है कि उसके पीछे क्या रीज़न है, उसकी क्या वजूहात हैं कि वो अगर इस तरह का बिहेव कर रहा है तो क्यों कर रहा है। और दूसरे नंबर पे हमें ये प्रेडिक्ट करना होता है कि how an individual will behave in future, कि वो इस बिहेवियर को लेकर वो फ्यूचर में कैसा बिहेव करेगा। अगर अब प्रेजेंट में उसका ऐसा बिहेव है तो वो फ्यूचर में हमें ये प्रेडिक्ट करना है कि वो फ्यूचर में कैसा रहेगा। तो आइए हम अब इसको वन बाय वन एक्सप्लेन करते हैं, जिसमें सबसे पहले आता है डिस्क्राइब। अब डिस्क्राइब जो है वो फर्स्ट टास्क टास्क ऑफ Psychology है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि हम फैक्ट्स एंड फिगर्स को जो है वो कलेक्ट करते हैं जो कि रेलिवेंट डाटा होता है किसी भी मकासद, जो भी आपका मकसद है या जो भी आपका काम करने लगे हैं उसको डिस्क्राइब करना है तो उससे रेलिवेंट डाटा हमें जो है वो कलेक्ट करना है। Actually data are the reports of observation. अब डाटा क्या होता है कि वो रिपोर्ट्स और ऑब्जर्वेशन होती हैं कि आपने क्या ऑब्जर्व किया है उसे हमने एक रिपोर्ट की फॉर्म में लेके आना है। जो आपने ऑब्जर्व किया है वो हमारा डाटा होगा। सपोज that कि जैसे one one can say that individual feeling of anxiety can't be the data. जैसे फीलिंग ऑफ एंजाइटी जो है वो हम ऑब्ज़र्व नहीं कर सकते, इसलिए वो उसे हम डाटा नहीं कहेंगे। हर वो चीज़ जो हम ऑब्ज़र्व कर सकते हैं वो हमारा डाटा है जिसे हम एक रिपोर्ट में लेकर आ सकते हैं, एक रिपोर्ट उसकी बनाई जा सकती है। लेकिन फीलिंग ऑफ एंजाइटी जो है वो हम ऑब्ज़र्व नहीं कर सकते, वो अनऑब्जर्वेबल चीज़ है। सपोज that कि एक बंदा है, हम उसे दे, देख रहे हैं कि वो कुछ सोच रहा है। ये तो हम ऑब्ज़र्व कर सकते हैं उसके फेशियल एक्सप्रेशन से कि वो क्या सो कि वो सोच सोच में मगन है, किसी सैड किस्म की सोच में में मसरूफ़ है या वो किसी खुशी की सोच में जो है वो मगन है। लेकिन हम ये नहीं बता सकते कि वो क्या सोच रहा है। हाँ, हम जब उससे कोई इंटरव्यू करेंगे या कोई उससे क्रॉस क्वेश्चनिंग करेंगे तो उसके दौरान हम उसकी ये सोच को निकाल के बाहर ला सकते हैं कि वो क्या सोच रहा है। इसलिए हम कह सकते हैं कि फीलिंग ऑफ एंजाइटी जो है वो डाटा नहीं कहलाती, जबकि जो अनऑब्जर्वेबल चीज़ होती है वो डाटा नहीं कहलाती। जो ऑब्जर्वेबल चीज़ें होती हैं, जो जिस चीज़ को हम ऑब्ज़र्व कर सकते हैं वो हमारा डाटा कहलाती हैं। और इसमें जब फीलिंग ऑफ एंजाइटी जो है can't be the data as they are unobservable but restlessness behaviour या restless behaviour, over secretion of epinephrine, यानी जो रेस्टलेस बिहेवियर होता है वो क्यों होता है? क्योंकि हमारे अंदर बहुत सारे न्यूरोट्रांसमीटर्स काम करते हैं जिसमें एपिनेफ्रीन की जो जब सिक्रेशन ओवर हो जाती है तो फिर हमारे अंदर एक रेस्टलेस की सिचुएशन क्रिएट हो जाती है और हमारा बिहेवियर जो है वो बड़ा बेचैनी सी हमारे बिहेवियर में आना शुरू हो जाती है। और अब verbal report of anxiety can be observe, measured and reported, यानी फिर हम क्या करते हैं कि हम उस चीज़ को देखकर उसे ऑब्ज़र्व करते हैं उसके बिहेवियर को, और उसके बाद हम इसकी एक रिपोर्ट बना लेते हैं जिसे हमने ऑब्ज़र्व किया हुआ होता है। तो ये हमारा डाटा कहलाता है। It can be data about anxiety, इसे हम कह सकते हैं कि ये डाटा अबाउट एंजाइटी है। अब इसमें देखें साइकोलॉजिस्ट जो है वो अपना बहुत ज़्यादा टाइम जो है वो स्पेंड करते हैं इसी कोशिश में लोगों यानी किसी भी इंडिविजुअल के बिहेवियर को ऑब्ज़र्व करने में, मेयर करने में और इसे बिहेवियर को डिस्क्राइब करने में अपना बहुत ज़्यादा टाइम जो है वो स्पेंड करते हैं। Concept like anxiety, IQ, learning, attitude, abilities and depression must be measured. हम इसे मेजर्ड कर सकते हैं। That that's why description is necessary, क्योंकि जब भी हमने कोई काम करना है, शुरू करना है, तो हमें उसका मकसद, जो भी मकसद है या जब उसके पीछे क्या वज, क्या रीज़न है कि हम इस काम को करना चाह रहे हैं, डेफिनेटली कोई ना कोई मकसद होता है कि when and why, कि जो भी जिस चीज़ के मुतालिक हमने सोचा है, क्यों सोचा है, किस लिए सोचा है और क्या करना है हमने, ठीक है, और कब करना है, ठीक है। जैसे अभी नियरेस्ट हमारा इशू है जी कोविड नाइन्टीन का, कि कोविड नाइन्टीन जो है हम इस डिस्क्रिप्शन में यूँ उसे डिफ़ाइन करेंगे कि ये कब हुआ और कहाँ हुआ, ठीक है। तो ये अब सबको जैसे पता है कि ये चाइना से स्टार्ट हुआ और सो ऑन, जो भी आगे वट जो भी वजूहात हैं इसकी। तो ये है कि जब भी हम किसी चीज़ के बारे में सोचते हैं कि ये क्यों और कब कैसे हुआ। In psychology description means the statement about the behaviour. Psychology में डिस्क्रिप्शन से मुराद ये है कि ये स्टेटमेंट्स होती हैं किसी भी बिहेवियर से मुतल्लिक एंड कंडीशंस होती हैं जिसकी वजह से ऐसा बिहेवियर जो है वो कोई भी इंडिविजुअल कर रहा होता है। और इसी जो है बिहेवियर को समझना समझने के लिए जो है वो साइकोलॉजिस्ट जो है वो अपना किरदार अदा करते हैं। नंबर टू पे हमारे पास आ जाता है एक्सप्लेनेशन। अब एक्सप्लेनेशन क्या है कि एक्सप्लेनेशन में यह है कि वाई कोविड नाइन्टीन, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दी कि क्यों हुआ, इसके पीछे क्या वजूहात थी, तो ये बातें जो हैं वो हमारी एक्सप्लेनेशन में आ जाती हैं कि जब किसी इंसान को कोई डिसऑर्डर होता है तो डेफिनेटली उसके पीछे कोई ना कोई रीज़न्स होती हैं, उसके साथ कोई ना कोई ऐसा हादसा पेश आ चुका होता है या कोई ना कोई ऐसा इवेंट होता है या कोई ना कोई ऐसी टेंशन होती है, चाहे वो घर की तरफ से हो या किसी बैरूनी ज़राए की तरफ से हो, तो वो हमें वजूहात जाननी है कि अगर कोई बंदा किसी डिप्रेशन का शिकार हुआ है, एंजाइटी का शिकार हुआ है या किसी और बड़ी ज़हनी बीमारी का शिकार हुआ है तो क्यों हुआ है, उसके पीछे क्या रीज़न्स हैं, ठीक है। तो वो हमें जब फाइंड आउट करनी होती हैं तो वो काम हम एक्सप्लेनेशन में करते हैं, उसको फाइंड आउट करना। तो to explain and understand the behaviour process which involves the theory of formation, organization of facts and the hypothesis development about the relationship that are yet to be proved, ठीक है। अब इसमें हमें ये एक्सप्लेन भी करना है बिहेवियर को और हमें इसको अंडरस्टैंड भी करना है। ये एक प्रोसेस होता है जिसके थ्रू हमने ये सारी की सारी चीज़ें फाइंड आउट करनी होती हैं। The psychologist may be able describe to measure anxiety to make prediction from the measurements. Person likelihood is predict on the basis of measurement. Psychologist seeks to understand the most complex part of world human being, यानी कि हम यूँ कह सकते हैं कि जो हमारे साथ वाक़यात पेश आए या हमारे साथ कोई ऐसा नेगेटिव इवेंट हो गया और हम उसकी सोच में लग गए, या किसी कोई बिजनेसमैन है उसका बहुत ज़्यादा लॉस हो गया या उसके बिज़नेस में तो जो नाकाबिले बर्दाश्त था तो उसकी वजह से भी वो डिप्रेशन में आ जाता है या उसकी वजह से भी उसे कोई ना कोई ज़हनी बीमारी हो जाती है। तो हमें वो एक्चुअल में वो रीज़न जाननी है कि वो क्या वजह थी या क्या वजूहात थी। तो जब हम उन वजूहात को जानते हैं तो वो हमारे कहाँ पे लाई करती हैं, वो हमारे एक्सप्लेनेशन में आती है कि हमने उसको एक्सप्लेन करना है कि क्या क्या वजूहात होती हैं।
नेक्स्ट थर्ड हमारी हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है? प्रेडिक्शन। अब प्रेडिक्शन क्या है कि बोलते it is another goal of psychology कि ये भी एक दूसरा गोल ऑफ Psychology है जिसमें हम to achieve this goal measurement is necessary. जब हमें इस गोल को हासिल करने के लिए कुछ ना कुछ मेजरमेंट्स करनी पड़ती हैं और measurements of behaviour serves at primary basis for predicting what a person will do in future. अब इसमें ये है कि सपोज that हम ये कह सकते हैं कि will happen next, prediction में करना ये है कि will happen next, कि नेक्स्ट क्या होने वाला है। हमने किसी भी इंडिविजुअल के बिहेवियर को जज करना है, ऑब्जर्व करते हुए हमने ये देखना है कि फ्यूचर में क्या करेगा। सपोज that कि जब हमारे कोई पीपीएससी के या कोई भी ऐसे कंपटीशंस के एग्ज़ाम्स होते हैं तो उसमें जब पूरी एक इंटरव्यू का टाइम आता है और पूरी एक कमेटी बैठी हुई होती है, मेंबर्स बैठे हुए होते हैं, तो उनमें एक साइकोलॉजिस्ट भी होता है और उसका काम क्वेश्चन करना नहीं होता, जस्ट पर्सन के बिहेवियर को जज करना होता है कि आया हम अगर इसको इस पोस्ट पे जो है वो तैनात करते हैं तो ये क्या इस जॉब को जो है वो परफेक्टली जो है उसको कर सकेगा, अंजाम दे सकेगा अपनी जॉब को या नहीं, या इसका फ्यूचर में कैसा बिहेवियर रहेगा, ये इस जॉब के लिए सूटेबल है भी या नहीं। तो उस इंटरव्यू में जस्ट आपका बिहेवियर जो है वो काउंट होता है और वो बिहेवियर साइकोलॉजिस्ट काउंट करता है, साइकोलॉजिस्ट ऑब्जर्व करता है और अगर वो उसके बिहेवियर को जानते हुए वो इसको रिजेक्ट कर दे तो वो पूरी टीम उसको रिजेक्ट कर देती है। लेकिन अगर उसको उसका बिहेवियर जो है वो पॉजिटिव जो है वो हो तो वो फिर उसे सेलेक्ट का ऑप्शन देते हैं। तो इसी तरह से जब बच्चा सपोज that कि अपने स्कूल स्टडी कैरियर में जब वो काम कर रहा होता है, उसका जो भी स्टडी चल रही होती है तो उसकी बेस पे पेरेंट्स या टीचर्स जो हैं उसके ये उसको ऑब्ज़र्व कर रहे होते हैं कि ये नेक्स्ट जो है वो क्या इसकी पोजीशन रहेगी या नेक्स्ट इसके क्या इंटरेस्ट हैं, क्या इसका शौक़ है कि किस फील्ड में ये जाए तो ये बेहतर होगा, ये इतना इसका इंटेलेक्चुअल लेवल है, इस लेवल पे ये ये मेडिकल की फील्ड में ज़्यादा बेहतर होगा, इंजीनियर की फील्ड में ज़्यादा बेहतर होगा या किसी और फील्ड में ज़्यादा बेहतर हो। तो ये सारी की सारी चीज़ें हम प्रेडिक्ट करते हैं क्योंकि उसकी परफॉर्मेंस पे बेस करती हैं। We can predict a student performance in college and individual score on a mechanical aptitude test. <clears throat> We can predict this his success on a particular job. तो वही बात कर दी जो मैंने आपको पहले बताई कि उसकी तमाम कैरियर या तमाम स्टडी रिकॉर्ड को देखते हुए, उसकी परफॉर्मेंस को देखते हुए, उसके बिहेवियर को देखते हुए हम ये प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि ये फ्यूचर में कैसा रहेगा।
अच्छा, नंबर फोर पे हमारा ऑब्जेक्टिव है कंट्रोल। अब कंट्रोल में क्या होता है कि individual behaviour can be modify. इसमें कंट्रोल में हम मॉडिफाई कर सकते हैं इंडिविजुअल के बिहेवियर को और कंट्रोल किया जा सकता है with the help of prediction. Prediction की मदद से हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं। Psychologist want to change और modify the behaviour of individual in a way that is helpful. यानी साइकोलॉजिस्ट का क्या काम है, उनका यही काम है कि अगर किसी पर्सन का नेगेटिव बिहेवियर है उसको पॉजिटिव में कन्वर्ट करना या पॉजिटिव में मॉडिफाई करना, उसका बिहेवियर को पॉजिटिव बनाना जो है वो साइकोलॉजिस्ट का काम है कि अगर कोई बंदा नेगेटिव जा रहा है तो उसको पॉजिटिव करें ताकि वो अपनी ज़िंदगी के लिए कामयाब हो सके, दूसरों के लिए कामयाब हो सके और एक वो बेहतरीन ज़िंदगी जो है वो गुजार सके। Behaviour change is a basic and primary aim of practicing psychologist. अब जो साइकोलॉजिस्ट होते हैं उनका बेसिक काम ही ये होता है बिहेवियर चेंज करना। बेसिक काम उनका क्या है, किसी भी इंडिविजुअल के बिहेवियर को चेंज कर देना। मोस्टली तो जो नेगेटिव बिहेवियर के लोग होते हैं उनको पॉजिटिव बिहेवियर में कन्वर्ट करना साइकोलॉजिस्ट का काम है। साइकोथेरेपिस्ट क्या करते हैं, psychotherapist try their best to change the patient behaviour. अब साइको साइकोथेरेपिस्ट का काम होता है पेशेंट के बिहेवियर को चेंज करना। इसी तरह से इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट होते हैं, उनका काम होता है modify the behaviour of the employees, यानी एम्प्लॉयज़ के बिहेवियर को चेंज करना। और इस तरह से मैरिज काउंसलर होते हैं या मैरिज काउंसलर साइकोलॉजिस्ट होते हैं, उनकी कोशिश होती है कि वो जो एक कपल का जो बिहेवियर है उनको चेंज करना ताकि वो अपनी एक बेहतरीन लाइफ को गुजार सकें या उनके जितने भी मसले मसाइल हैं उनको दूर कर सकें, उनके बिहेवियर को पॉजिटिव कर सकें ताकि वो एक हेल्प ज़िंदगी गुजार सकें। In all of these cases an effort is made to improve the present or future circumstances of the individual and society. अब इन तमाम केसेस में क्या चीज़ आ रही है, कि यही कि इम्प्रूव करना है प्रेजेंट और फ्यूचर के बिहेवियर को, ठीक है, प्रेजेंट और फ्यूचर के बिहेवियर को चेंज करना है इंडिविजुअल के, ताकि वो प्रेजेंट में भी अपना एक अच्छा किरदार निभा सके और फ्यूचर में जाके भी अपनी एक बेहतरीन जो है वो बिहेवियर जो है वो दे, ताकि वो अपनी एक बेहतरीन लाइफ गुजारे जो लोगों के लिए भी हेल्पफुल हो, उसकी अपनी ज़ात के लिए भी हेल्पफुल हो और पूरी सोसाइटी के लिए वो बंदा हेल्पफुल हो सके। सो, इसी तरह से we can learn the strategies to improve our study habits. हम बहुत सारी ऐसी स्ट्रेटजीज़ को सीखते हैं जिससे हम अपनी स्टडीज़ को बेहतर कर सकते हैं, अपनी हैबिट्स को बेहतर बना सकते हैं।
और एक्सपेंड्स our memory span, हम अपनी मेमोरी को बेहतर कर सकते हैं, इफ़ेक्टिवली सॉल्व the problems, और प्रॉब्लम्स को बहुत अच्छे तरीके से हल कर सकते हैं, एनहेंस the self esteem, और सेल्फ स्टीम को बढ़ा सकते हैं, और कॉप विद the stress, यानी आपको कोई स्ट्रेस है तो हम उसके ऊपर भी काबू पा सकते हैं सिर्फ़ और सिर्फ अपने पॉजिटिव बिहेवियर की बिना पर। डिप्रेशन को अपने आप से दूर कर सकते हैं एंड मच मोर, और बहुत कुछ जो भी आपको ज़िंदगी में मसाइल आते हैं वो हम खुद दूर कर सकते हैं सिर्फ़ और सिर्फ अपने बिहेवियर को पॉजिटिव रख के कि हम आप अच्छा सोचें, अपने लिए भी दूसरों के लिए भी, अपनी सोच को अच्छा रखें, नेगेटिविटीज़ को अपनी ज़िंदगी से निकाल दें, क्योंकि नेगेटिविटीज़ होती हैं जो आपकी पर्सनैलिटी को डैमेज करती हैं, आपको माशरे में रहने के काबिल नहीं छोड़ती। जब आप नेगेटिव होते हैं तो आप दूसरों के मुतल्लिक भी नेगेटिव सोचना शुरू कर देते हैं और इस तरह सोचते सोचते आपकी पूरी लाइफ नेगेटिव, आपकी खुद की जो पूरी लाइफ है वो नेगेटिव होती चली जा रही होती है, जो कि आपके लिए प्रॉब्लम बनती है, दूसरों के लिए प्रॉब्लम नहीं, इतनी नहीं होती जितनी खुद की ज़ात के लिए प्रॉब्लम होती है। और आपकी पर्सनैलिटी जो इम्प्रूव होती है वो भी पॉजिटिव बिहेवियर से ही इम्प्रूव होती है, ताकि आप लोगों में माने जाएं। आपका इखलाक, आपका इखलाक होता है जो आप, आपको लोगों में एक अच्छा आदमी शो करता है। इसी तरह से we can also learn to control anger. इसी तरह से हम ये भी सीख सकते हैं कि हमने अपने गुस्से को किस तरह से कंट्रोल करना है, हमने अपनी ओवर ईटिंग को किस तरह से कंट्रोल करना है, हमने स्मोकिंग को कैसे कंट्रोल करना है एंड पुअर स्टडी हैबिट्स को हमने किस तरह से जो है वो कंट्रोल करना है, क्योंकि ये सारे के सारे जो एंगर है, ओवर ईटिंग है, स्मोकिंग है, पुअर स्टडीज़ हैं या पुअर हैबिट्स हैं, ये सारे के सारे आपके नेगेटिव बिहेवियर्स हैं। इनको आपने लाइफ से आउट करना है ताकि आप बेहतरीन ज़िंदगी को गुजार सकें। और ये विद और ये सब कुछ जो है वो किसकी बदौलत है, ये सब कुछ with the help of psychology जो है वो मुमकिन हो सकता है। और ये चार के चार मकासद जो हैं वो Psychology के हैं। इन चार मकासद पर Psychology बेस करती है। अगर हम इन चीज़ों पे अमल कर लें और इसको कंट्रोल कर लें, अपने बिहेवियर को हम नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ ले आएँ, तो हम बेहतरीन ज़िंदगी गुजार सकते हैं। ठीक है।